अगर दोस्तों आप लोग तैयारी कर रहे हैं लेकिन आप लोग अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अगर नहीं देखे हैं तो आप लोग जो है बहुत गलती कर रहे हैं। सो आज मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यानी 2021 में पूछा गया प्रश्न, क्योंकि देखिए तैयारी तो बहुत हो जाती है लेकिन अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को नहीं देखते हैं तो आपकी तैयारी में कुछ कमी रह जाती है, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही बहुत सारे प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आज हम लोग 2021 के पूछा गया प्रश्न को पढ़ने वाले हैं, तो आप पूरी तरीके से इस वीडियो को देखेगा क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको पूछे जाने वाले हैं कुछ प्रश्न। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को।
नंबर एक क्या कह रहा है कि स्नेह मग्न शब्द कौन सा समास है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर यानी तत्पुरुष समास है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो। तो दो नंबर क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि विक्रमादित्य शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी विक्रम जो Aditya right answer B B number हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है? कह रहा है कि शुद्ध शब्द है, शुद्ध वाक्य है, तो इसका यहाँ पर देखिए ए नंबर होगा साहित्य और जीवन का घोर संबंध, ये जो है शुद्ध शब्द है, ठीक है, वाक्य है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार क्या बोला जा रहा है पर कह रहा है कि घोड़ा शब्द कौन संज्ञा है? तो घोड़ा शब्द कौन सा संज्ञा है? तो चार नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा, यानी ए नंबर जातिवाचक संज्ञा है। अब पांच नंबर को देख लेते हैं क्या बोला जा रहा है पर पांच नंबर कह रहा है कि उन्नयक शब्द का संधि विच्छेद है, तो उन्नयक शब्द का संधि विच्छेद कौन सा होगा? तो इसका राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी उत जोर नायक राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा उन्नयक, ठीक है दोस्तों, सी नंबर पांच नंबर का। अब आगे की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आ चुके दोस्तों यहाँ पर छह नंबर क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि नदी शब्द है, तो नदी कौन सा शब्द है? तो ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी स्त्रीलिंग है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात क्या बोला जा रहा है दोस्तों? कह रहा है कि श्याम ने मिठाई खाई कौन कारक है? तो दोस्तों सात नंबर का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी कर्ता जो है ये कर्ता कारक है, ठीक है दोस्तों, कौन सा कारक है? तो कर्ता कारक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि अनुराग शब्द का विलोम शब्द होगा, अनुराग शब्द का विलोम शब्द होगा, तो इसका राइट आंसर कौन सा जो आठ नंबर का सी नंबर राइट आंसर, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों? विराग, राइट आंसर विराग हो जाएगा। अगर आप लोग इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और अगर आप लोग कोई सा भी चाहे सब्जेक्टिव जो है अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां पर जो है सब्जेक्टिव का जो है पीडीएफ दिया हुआ है, वहां लिंक है डिस्क्रिप्शन में, देख लीजिएगा। अब नौ नंबर क्या बोला जा रहा है? यथार्थ शब्द का संधि विच्छेद है, तो यथार्थ शब्द का संधि विच्छेद सी नंबर राइट आंसर, यानी यथा जोड़ अर्थ राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस क्या बोला जा रहा है पर कह रहा है कि पदबंध के कितने प्रकार है, पदबंध के कितने प्रकार है? तो इसका राइट आंसर दस नंबर का डी नंबर यानी पांच प्रकार है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या बोला जा रहा है? मोर शब्द का पर्यायवाची है, ग्यारह नंबर का ए नंबर हो जाएगा, यानी सारंग राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह बारह क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि प्रकाश शब्द का लिंग निर्णय कर रहे हैं, बारह नंबर का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी पुल्लिंग। अब आगे की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि बनावट के अनुसार शब्द के कितने भेद, तो तेरह नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों सी नंबर हो जाएगा, यानी तीन भेद होते हैं। अब आगे की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार चौदह क्या बोला जा रहा है? यहाँ चलो जाओ वाक्य है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? चौदह नंबर का बी नंबर यानी आज्ञाबोधक राइट आंसर बी हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या बोल रहा है? कह रहा है कि अपने पाँव पर आप कुल्हाड़ी मारना मुहावरे का अर्थ है। तो पंद्रह नंबर का बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी अपनी हानि आप करना। ठीक है दोस्तों, अब देखिए नंबर क्वेश्चन नंबर सोलह, बालक शब्द का प्रत्यय है, बालक शब्द का प्रत्यय क्या होगा? इसका राइट आंसर बी नंबर यानी अक राइट आंसर जो है ये प्रत्यय है। अगर आप लोग नहीं देखे हैं या फिर देख ली चुके देख चुके हैं तो वीडियो पूरा वीडियो को देख लीजिए, ठीक है, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे प्रश्न जो आपको बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेंगे, अगर आप लोग नहीं देखेंगे तो बहुत ज़्यादा पछताने वाले हैं। तो देखिए बदनाम शब्द में उपसर्ग है, तो बदनाम शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो इसका राइट आंसर यानी क्या हो जाएगा? डी नंबर, यानी बद जो है ये उपसर्ग है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुके हैं अठारह, क्या बोला जा रहा है? रात हुई और तारे निकले वाक्य है, तो अठारह नंबर का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी साधारण वाक्य। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या बोल रहा है? कह रहा है कि महात्मा शब्द कौन सा समास है? इसका राइट आंसर उन्नीस नंबर का बी नंबर हो जाएगा, यानी बी राइट आंसर हो जाएगा, बी कर्मधारय समास। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, बीस नंबर क्या बोल रहा है? करके इसे कौन न स्वीकार करेगा सर्वनाम है, तो बीस नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी प्रश्नवाचक। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि नौ वधु शब्द कौन सा समास है? तो इसका राइट आंसर इक्कीस नंबर का ए नंबर हो जाएगा, यानी कर्मधारय समास है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस क्या बोल रहा है? करके मैदान शब्द कौन सा विशेषण है? तो बाईस नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी मैदानी। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस क्या बोल रहा है? पढ़ने योग्य के लिए एक शब्द है, तो पढ़ने योग्य के लिए एक शब्द क्या होगा? तो बी नंबर यानी पठनीय। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस क्या कह रहा है? कह रहा है कि भला शब्द कौन सा विशेषण है? तो चौबीस नंबर का राइट आंसर सी नंबर जाएगा, यानी गुणवाचक। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या कह रहा है? कह रहा है कि व्याकुल शब्द का संधि विच्छेद है, तो व्याकुल शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो ए नंबर नहीं वी जोड़ आकुल राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है जो तो ठीक है दोस्तों। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस यहाँ पर क्या बोल रहा है? कह रहा है कि विशेष शब्द का विलोम है, विशेष शब्द का विलोम क्या होता है? तो 26 का ए राइट आंसर यानी अविशेष हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं यहाँ पर सी नंबर सत्ताईस का क्या कौन सा होगा? यहाँ पर देख लीजिए क्या होगा दोस्तों, पेट में चूहे कूदना, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मुहावरे क्या होगा इसका राइट आंसर यानी सत्ताईस नंबर का, तो डी नंबर है राइट आंसर यानी जोर की भूख, जोर की भूख। ठीक है दोस्तों, अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस नंबर क्या कह रहा है? कह रहा है कि फैसला शब्द है, तो फैला फैसला शब्द कौन सा? तो इसका अट्ठाईस नंबर का क्या सी नंबर यानी तत्सम शब्द है। ठीक है दोस्तों, तो अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर आगे की ओर उनतीस नंबर यहाँ पर क्या बोला जा रहा है? जिसे भय नहीं एक शब्द है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा होगा? तो उनतीस नंबर का ए नंबर यानी नी भय राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं दोस्तों तीस नंबर क्या बोल रहा है? कह रहा है कि रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद होते हैं। तीस नंबर का राइट आंसर बी नंबर यानी दो भेद होते हैं। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, सारा क्वेश्चन हम लोग पढ़ने वाले एक सौ ऑब्जेक्टिव को, तो सभी को देखने वाले हैं। ठीक है, <clears throat> जिसके रूप में लिंग, वचन, पुरुष, कारक आदि काल के कारण कोई विकार उत्पन्न हो तो होता है तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं दोस्तों? इसका राइट आंसर बी नंबर यानी अभी अभी भाव कहते हैं। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस नंबर क्या बोल रहा है? कह रहा है कि गिरोह शब्द कौन सा संज्ञा है? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? बत्तीस नंबर का ए नंबर यानी समूहवाचक संज्ञा है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुके हैं दोस्तों, क्या बोल रहा है? तैतीस नंबर, अज्ञान शब्द कौन सा समास है? तो अज्ञान शब्द कौन सा समास है? ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी तत्पुरुष समास है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आज चौंतीस नंबर क्या बोल रहा है? कह रहा है कि वह कौन है जहां वहां भाषण दे रहा है, सर्वनाम है, कौन सा सर्वनाम है? तो इसका चौंतीस नंबर का राइट आंसर सी नंबर यानी संबंधवाचक हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतीस क्या बोल रहा है? कह रहा है कि क्रोध शब्द का पर्यायवाची है, क्रोध शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? सी नंबर यानी कोप राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस क्या बोल रहा है कि संपूर्ण क्रांति किस लेखक की रचना है? तो इसका right answer A number Jayaprakash right answer Jayaprakash Narayan हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर जो सैंतीस नंबर क्या बोल रहा है दोस्तों? कह रहा है कि सुदीर्घ गोष्ठी किसे कहते हैं? सुदीर्घ गोष्ठी किसे कहते हैं? तो सैंतीस नंबर का राइट आंसर सी नंबर यानी यूरोप के काव्य कला प्रवीण द्वीन मंडली को। ठीक है दोस्तों, अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं अड़तीस क्या बोल रहा है? कह रहा है कि लहना सिंह का भतीजे का नाम क्या था? तो इसका अड़तीस नंबर का राइट आंसर ए नंबर यानी कीरत सिंह राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं उनचालीस नंबर प्रश्न की ओर, तो यहाँ पर बोला जा रहा है उसने कहा था कहानी में पलटन का विदूषक कौन था? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो बी नंबर राइट आंसर यानी वजीरा सिंह राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि निम्न में से कौन लेखक थियोसोफिकल सोसाइटी से जुड़े हुए थे? तो इसका चालीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? डी नंबर यानी उदय प्रकाश राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतालीस क्या बोला जा रहा है पर कह रहा है कि उदय प्रकाश किस पत्रिका के सहायक संपादक हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर इकतालीस नंबर का डी नंबर राइट आंसर यानी इंडिया टुडे राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस क्या बोला जा रहा है पर कह रहा है कि शिक्षा पाठ के रचयिता कौन है? तो दोस्तों बयालीस नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो बी नंबर राइट आंसर, बयालीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर यानी जय कृष्णमूर्ति। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तैंतालीस क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि तिरछी कहानी किस शैली में लिखी गई है? दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है? तैंतालीस नंबर का बी नंबर यानी आत्मकथा, आत्मकथ्यात्मक शैली। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर चौवालीस नंबर क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि मलयज का मूल नाम क्या था? तो मलयज का मूल नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर चौवालीस नंबर का डी नंबर यानी क्या हो जाएगा? भारत श्रीवास्तव। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस क्या बोला जा रहा है? देहरादून में ऑप्टिस की नौकरी किस लेखक ने की? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पैंतालीस नंबर का, तो पैंतालीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा यानी क्या? नामवर सिंह। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं यहाँ पर आ, क्या है? छियालीस, नामवर सिंह द्वारा लिखित प्रगति और समाज क्या है? तो छियालीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, निबंध है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर जो सैंतालीस नंबर क्या बोल रहा है? कह रहा है कि मोहन राकेश के बचपन का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? सैंतालीस नंबर का ए नंबर यानी मदन मोहन गुगलानी, ठीक है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, सभी क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं, सो वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखेगा। अब यहाँ पर देखिए, बालू की डगरी के बीच खोई सी रह गई थी है ये धाराएं जो कभी वनश्री के ढके वृक्ष स्थल के कीलकती रहती थी, प्रस्तुत कविता में किस पाठ की है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो इसका जो है अड़तालीस नंबर का बी नंबर यानी ओ सदानीरा। बस आप लोग मिला लीजिए, मैं बहुत तेजी में बोल रहा हूं। अब यहाँ पर देखिए, जगदीश चंद्र माथुर द्वारा लिखा गया ओ सदानीरा कैसी निबंध है? तो उन पचास नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो डी नंबर राइट आंसर यानी क्या हो जाएगा? ललित्य प्रधान है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पचास क्या बोल रहा है? कह रहा है कि सूरदास दास किस भाषा के महान कवि हैं? पचास नंबर का राइट आंसर बी नंबर यानी ब्रज भाषा।
अब में आना है गूगल में, आप लोग को टाइप करना है B B P help dot com, B B P help dot com करके आप लोग यहाँ पर सर्च कर देना है, ठीक है। अब यहाँ से देखेंगे कि यहाँ पर सारा यानी कंटेंट आ चुका है। यहाँ पर देखिए क्या है कि ट्वेल्थ क्लास ऑल चैप्टर, तो यहाँ पर देखिए चैप्टर वाइज अगर पढ़ना चाहते हैं तो चैप्टर वाइज पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे अगर आप लोग model paper पढ़ना चाहते हैं, जहाँ पर क्लिक करेंगे वहाँ से जो है आप लोग कंटेंट मिल जाएगा, तो यहाँ से आप लोग सारा चीज़ पढ़ सकते हैं। उसके बाद देखिए टेस्ट कैसे देंगे, यहाँ से टेलीग्राम में जुड़ जाइएगा और बाकी टेस्ट कैसे देना है यहाँ पर नीचे आएंगे, देखिए नीचे आना है, देखिए आप लोग को यहाँ पर टेस्ट के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे और model paper डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे, तो यहाँ से कर सकते हैं। और लास्ट में क्या कीजिएगा, यहाँ पर बेल आइकन है तो बेल आइकन को दबा लीजिएगा, क्योंकि जब भी हम इसको, अ, जो है, अ, नोटिफिकेशन भेजेंगे तो आप लोग को मिलेगा और यहाँ से आप लोग फटाफट से पढ़ पाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो इतना तक, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।
आगे की ओर बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुके इक्यावन नंबर क्या बोल रहा है? कह रहा है कि दीक्षा गुरु वल्लभाचार्य से दक्षिण दक्षित होने के पूर्व सूरदास कैसे पद आ, कैसे पद गाया करते थे? तो इसका राइट आंसर इक्यावन नंबर का ए नंबर हो जाएगा, यानी दास्य विनय और दैन्य भाव के। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर बावन आ चुकी है, क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि कवि नाभादास किसके समकालीन थे? तो बावन नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर यानी तुलसीदास के। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आ चुकी है, क्या बोला जा रहा है? तिरपन, कवि भूषण के दो प्रिय नायक कौन कौन है? तिरपन नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी छत्रपति शिवाजी और महाराज छत्रसाल। अब आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं यहाँ पर क्या है? चौवन, कामयानी जयशंकर प्रसाद की कैसी कृति है? तो इसका राइट आंसर चौवन नंबर का ए नंबर यानी महाकाव्य हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, यहाँ पर आ चुके हैं पचपन नंबर, क्या बोला जा रहा है? जयशंकर प्रसाद जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो पचपन नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, नहीं वाराणसी में हुआ था। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छप्पन क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि प्रतिध्वनि कथा संग्रह किसकी रचना है? तो इसका राइट आंसर छप्पन नंबर का ए नंबर हो जाएगा, सुमित्रा नंदन पंत। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुकी है यहाँ पर संतावन, क्या बोला जा रहा है? सुभद्रा कुमारी चौहान के जीवन रूपों में एक ही मूल प्रेरणा, एक ही लक्ष्य, एक ही रंग दिखाई पड़ता है, वह क्या है? तो इसका संतावन नंबर का राइट आंसर बी नंबर जगह, यानी राष्ट्रीय स्वतंत्रता है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अंठावन, क्या बोला जा रहा है पर कह रहा है कि कवि, युवा कवि रूप के ज्ञानेंद्र पति का उदय कब हुआ था? तो अंठावन नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं आंसर को, क्या है? बीसवीं सदी के आठवें दशक में। अब देखिए क्वेश्चन नंबर उनपचास क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि प्यारे नन्हे बेटे को शीर्षक कविता किस संकलन में ली गई है? उनसाठ नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों? वह आदमी नया गर्म कोट पहनकर चला गया विचारों की तरह, यानी राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। अब आगे की ओर साठ नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं, यहाँ पर क्या बोला जा रहा है? तुलसीदास का विवाह किनसे हुआ था? तो साठ नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी रत्नावली से हुआ था। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इकसठ, क्या बोला जा रहा है? बालकृष्ण भट्ट प्रारंभ में किस विषय पर, विषय का अध्ययन किया? तो इसका राइट आंसर इकसठ नंबर का बी नंबर हो जाएगा, यानी संस्कृति का। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बासठ, क्या बोला जा रहा है? लहना सिंह कहाँ के रहने वाले थे? तो लहना सिंह कहाँ के रहने वाले थे? तो इसका राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, नहीं मांझे के रहने वाले थे। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरसठ, क्या बोला जा रहा है? जयप्रकाश नारायण किस आंदोलन के क्रम में जेल गए थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी तिरसठ नंबर का सी नंबर, यानी सविनय अवज्ञा आंदोलन। ठीक है दोस्तों, चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं दोस्तों, क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि जयप्रकाश नारायण मार्क्स मार्क मार्क्सवादी कब बने थे? तो इसका राइट आंसर कौन सा जगह है? यानी चौवन चौंसठ नंबर का बी नंबर, यानी 1924 ईस्वी को। अब आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट है, अगर आप लोग देख लिए फिर भी आप लोग एक बार देख लीजिए सभी कोई। कामिनी तो अपने साथ यामिनी की शांति लाती है, किस शीर्षक पाठ में यह पंक्ति है? तो दोस्तों पैंसठ नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी अर्धनारीश्वर में। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं यहाँ पर, मालती के पति का नाम क्या था? तो इसका छियासठ नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी महेश्वर। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं सड़सठ नंबर, क्या बोला जा रहा है? रोज शीर्षक कहानी में टीटी किसके शरीर से चिपके चिपक कर चुप हो गया था? तो सड़सठ नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो सी नंबर राइट आंसर, यानी मालती के। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुके अड़सठ, क्या बोला जा रहा है? जब देश के भाग्य का निर्णय हो रहा था तो व्यक्तियों के भाग्य को पूर्णतः याद रखना चाहिए या फिर भुला देना चाहिए, क्या करना चाहिए? तो इसका राइट आंसर जो जाएगा अड़सठ नंबर ए नंबर, यानी याद रखना चाहिए। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके उनसाठ नंबर उनसत्तर, कर्नाट वंश के राजा थे, तो कर्नाट वंश के राजा थे, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उनसत्तर नंबर का डी नंबर, यानी राजा हरि सिंह देव, राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्तर, क्या बोला जा रहा है? ओ सदानीरा शीर्षक पाठ के अनुसार चंपारण में गांधी जी के चमत्कार की कथा किसने लिखी थी? तो सत्तर नंबर का राइट आंसर कौन सा जाएगा? तो बी नंबर राइट आंसर, यानी क्या हो जाएगा? देवदास गांधी ने।
अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं यहाँ पर, सिपाही की माँ एकांकी में आँगन के बीचों बीच क्या पड़ी है? तो दोस्तों क्या पड़ी है, इसका राइट आंसर जो हो जाएगा यानी सत्तर नंबर का, इकहत्तर नंबर का सी नंबर, यानी क्या है कि खस्ता हाल चारपाई, खस्ताल चारपाई राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, देख लीजिए बहुत ज़रूरी है, अगर आपको 30 से 35 प्रश्न यहाँ से आएँगे आपका। जूठन शीर्षक आत्मकथा में मरे हुए पशु की खाल कहाँ बिक जाती थी? तो बहत्तर नंबर का राइट आंसर जो है सी नंबर यानी मुजफ्फरनगर के चमड़ा बाजार से मैं। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि आखरावट किस कवि की रचना है? तो इसका राइट आंसर तिहत्तर नंबर का ए नंबर हो जाएगा, यानी दोस्तों मलिक मोहम्मद जायसी की। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौहत्तर क्या बोला जा रहा है यहाँ पर, कह रहा है कि कुछ आ, कुछ कछुक खात कछु छरिनी गिरावत यह पंक्ति किस कविता की है? तो चौहत्तर नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो सी नंबर राइट आंसर यानी क्या हो जाएगा दोस्तों, पद सूरदास से आया है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुकी है पचहत्तर नंबर, तुलसीदास का जन्म कब हुआ था? तो तुलसीदास का जन्म कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर बी नंबर यानी पंद्रह सौ तैंतालीस ईस्वी में। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छिहत्तर नंबर क्या बोला जा रहा है दोस्तों, नाभादास ने ज्ञानार्जन कैसे दिया किया? तो इसका राइट आंसर छिहत्तर नंबर का सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी क्या कि सत्संग द्वारा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सतहत्तर क्या बोला जा रहा है दोस्तों, कह रहा है कि किनके आचार्य रूप पर कवि रूप भारी पड़ गया? तो इसका राइट आंसर कौन सा, सतहत्तर नंबर का, तो बी नंबर राइट आंसर यानी क्या हो जाएगा दोस्तों, भूषण के। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर क्या बोला जा रहा है, जयशंकर प्रसाद ने किस उपनाम से ब्रज भाषा में सवैयों की रचना की? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, यानी अठहत्तर नंबर का, तो डी नंबर यानी कलाधर राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उनासी क्या बोला जा रहा है, स्वाधीनता संघर्ष में किनकी सक्रिय भागीदारी रही? तो उनासी नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो सी नंबर राइट आंसर यानी सुभद्रा कुमारी चौहान की। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अस्सी क्या बोला जा रहा है दोस्तों, सुकून की तलाश किसकी रचना है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इक्कीस नंबर शमशेर बहादुर सिंह। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं दोस्तों इक्यासी नंबर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि अधिनायक कैसी कविता है? तो इक्यासी नंबर का बी नंबर यानी व्यंग कविता है। अब देखिए बिरासी नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि भिन्नसार कविता संग्रह किसकी रचना है? तो इसका राइट आंसर सी नंबर यानी ज्ञानेंद्र पति राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या है तिरासी, अशोक वाजपेयी की कविता इनमें से कौन सी है? तो तिरासी नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर राइट आंसर यानी हार जीत। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौरासी नंबर क्या बोला जा रहा है कि किन विधाओं में विनोद कुमार शुक्ल का अवदान अप्रतिम है। तो चौवन नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी क्या है? कवि और कथाकार। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, पचपन पचासी नंबर क्या बोला जा रहा है पर कह रहा है कि कहाँ जाने वाली सड़क पर किसान और उनकी पत्नियों का सैलाब उमड़ पड़ा था। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? पचासी नंबर का राइट आंसर। तो यहाँ पर आप लोग जो है इसका देख लीजिए, थोड़ा सा इसमें डाउट से तो नहीं बता रहा हूँ। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर छियासी क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि घ का उच्चारण स्थान है। तो घ का उच्चारण स्थान क्या होता है? इसका राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी कहाँ से? कंठ से होता है घ। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सतासी क्या बोला जा रहा है? इनमें से शुद्ध शब्द है, इनमें से कौन शुद्ध शब्द है? तो इसका सतासी नंबर का डी नंबर हो जाएगा, यानी योगो, योगी वर, योगी वर जो है ये शुद्ध शब्द है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अठासी क्या बोल रहा है? कह रहा है कि संसार शब्द का संधि विच्छेद है। संसार शब्द का संधि विच्छेद क्या होता है? तो अठासी नंबर का राइट आंसर बी नंबर जगह है, समजोर सार। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नवासी क्या बोल रहा है? कह रहा है कि दल शब्द कौन सा संज्ञा है? तो दल शब्द कौन सा संज्ञा है? तो इसका राइट आंसर जो है नवासी नंबर का सी नंबर, यानी समूहवाचक। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नब्बे क्या बोल रहा है? कह रहा है कि रोटी शब्द का लिंग निर्णय करें। तो नब्बे नंबर का ए नंबर यानी स्त्रीलिंग हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्यानबे क्या बोला जा रहा है? चूहा बिल से बाहर निकला किस कारक का उदाहरण है? तो इसका इक्यानबे नंबर का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी अपादान कारक का, अपादान राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बानबे क्या बोल रहा है? सुगम शब्द में उपसर्ग है। सुगम शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा बी नंबर, यानी सु जो है ये उपसर्ग है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरानबे क्या बोल रहा है, बोला जा रहा है भिक्षुक शब्द में प्रत्यय है। तो भिक्षुक शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो तिरानबे नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी उप उक जो है ये प्रत्यय है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या है कि राज दरबार शब्द कौन सा समास है? राज दरबार शब्द कौन सा समास है? तो चौरानबे नंबर नंबर का राइट आंसर क्या हो जाए? ए नंबर, यानी तत्पुरुष समास है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पंचानबे क्या बोल रहा है? उसने कहा था कि मैं निर्दोष हूँ, किस वाक्य का उदाहरण है? तो पंचानबे नंबर का राइट आंसर बी नंबर, यानी मिश्र वाक्य का। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छियानबे क्या बोला जा रहा है? आग का पर्यायवाची है। तो आग का पर्यायवाची क्या होता है? तो छियानबे नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों? तो सी नंबर राइट आंसर यानी आगार राइट आंसर, यानी आगार। आग का क्या होगा? आगार राइट, सॉरी आग का छियानबे नंबर का राइट आंसर क्या होगा? तो डी नंबर अनल होगा जाएगा, अनल। ठीक है दोस्तों, तो थोड़ा सा यहाँ पर जो है गड़बड़ा इसलिए रहा था क्योंकि मैं अलग जगह देख रहा था। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर संतानबे क्या बोला जा रहा है? कह रहा है कि आयात शब्द का विलोम शब्द होता है। तो आयात शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? तो संतानवे का डी नंबर निर्यात हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर अंठानबे क्या बोला जा रहा है? बोला जा रहा है कि जिसके आने की तिथि ना हो के लिए शब्द है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो अंठानबे नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी अतिथि हो जाएगा, अतिथि। ठीक है, अतिथि।
अब देखिए निन्यानबे नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि बात तक ना पूछना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका राइट आंसर निन्यानबे नंबर का क्या हो जाएगा? तो बी नंबर यानी क्या है, निरादर करना, निरादर। ठीक है दोस्तों, अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 100 नंबर क्या बोला जा रहा है कि विशेषण के कितने भेद होते हैं? तो विशेषण के कितने भेद होते हैं? तो 100 नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ए नंबर, यानी चार शब्द होते हैं, सॉरी चार भेद होते हैं।